गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं हमारे इस खास कार्यक्रम भाग्यम में और भाग्यम के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज के दिन हमें क्या करना है और किन बातों को करना अवॉइड करना है। और इसके लिए हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग होगी आपकी? यदि आपने हमारे कार्यक्रम को नया ज्वाइन किया है तो आपको उदाहरण देके बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 11 यानी कि 11, तो एक और एक को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर दो, तो नंबर दो होगा आपका मूलांक। और दोस्तों आज की तारीख है 28 जून 2023 और आज की तारीख को जब हम जोड़ेंगे दो और आठ को तो जोड़ आएगा नंबर एक। तो नंबर एक के जो स्वामी हैं वो होते हैं सूर्य, जो सबसे ज्यादा पावरफुल प्लैनेट हैं। लेकिन आज के दिन हम बात करने वाले हैं चंद्र नाड़ी की। आपको पता है दोस्तों, हमारी जो लेफ्ट नॉस्ट्रल होती है, ये जो भाग है शरीर का, जो हमारा लेफ्ट पार्ट है, यहां पर हमारी चंद्र नाड़ी होती है जिसे कहा जाता है इड़ा नाड़ी। चंद्र नाड़ी जब किसी भी प्रकार से ब्लॉक हो जाती है, ये मैं आपको जो बात कर रही हूं ये योग के आधार पर, आयुर्वेद के आधार पर मैं आपसे बात कर रही हूं, नेचुरोपैथ के आधार पर आपसे बात कर रही हूं। इन बातों को समझने और इन पर अमल करने मात्र से आपको ना केवल आर्थिक बल्कि अपने स्वास्थ्य में भी बहुत लाभ देखने को मिलेगा। हमारी जो लेफ्ट नाड़ी होती है यानी कि इड़ा, चंद्र नाड़ी जिसे कहा जाता है, तो आप तो जानते ही हैं चंद्रमा जो होता है वो ठंडा होता है। अगर इस नाड़ी में असंतुलन है या किसी भी प्रकार की ब्लॉकेज है तो व्यक्ति बिल्कुल भी संतुलित नहीं रह पाता है, बहुत ज्यादा गर्म होता है, बहुत ज्यादा गर्म स्वभाव का होता है। और ऐसे में क्या होता है, जब शरीर में गर्मी बढ़ जाती है तो क्या होगा कि blood pressure, high blood pressure की समस्या हो सकती है, ठीक है, चक्कर आ सकते हैं। कुल मिला के शरीर में जो ऊर्जा का जो फ्लो है वो बहुत ज्यादा होता है। तो ऐसे में चंद्र नाड़ी को हमें एक्टिवेट रखना चाहिए। चंद्र नाड़ी हमारी कब कब एक्टिवेट होती है? जब भी आपका लेफ्ट नॉस्ट्रल चल रहा हो। जैसे कि मैंने आपको हमारे कल के एपिसोड में बताया था कि आप जब श्वास लेते हैं तो देखिए कि कौन सी नाड़ी जो है आपकी जागृत है। अगर आपकी चंद्र नाड़ी एक्टिवेट है तो तो ठीक है, अगर एक्टिवेटेड नहीं है तो आपको क्या करना है? देखिए, अगर आपको कोई ऐसा काम करना है जहां पर आपको शांति की आवश्यकता है, या आप देख रहे हैं कि आपके स्वास्थ्य में निरंतर आप हाइपर होते जा रहे हैं, हाइपरटेंशन की समस्या होती जा रही है, किसी भी प्रकार से आप रिलैक्स नहीं कर पा रहे हैं, आपको नींद नहीं आ पा रही है, बहुत ज्यादा दौड़ भाग और उथल पुथल में आपका दिमाग लगा हुआ है, तो अपनी चंद्र नाड़ी को एक्टिवेट करें। जब आप ध्यान करते हैं तब आप शांत जब बैठते हैं तो ये नाड़ी आप जागृत कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए इसी भाग से हमारे जो लेफ्ट नॉस्ट्रल से ही आपको श्वास को लेना है और छोड़ना है। राइट नॉस्ट्रल को आप बंद कर लीजिएगा और लेफ्ट से श्वास लेना है, छोड़ना है, ऐसा 10 बार आपको कम से कम करना है। आप देखेंगे कि अगर आप निरंतर कुछ समय के लिए इसका अभ्यास करते हैं तो आपकी जो ये नाड़ी है ये एक्टिवेट हो जाती है। तो आइए दोस्तों, बिना देर के अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक एक के लिए हमें हमारे आर्कएंजल मिखाइल, क्योंकि आज हम हमारी आर्कएंजल से गाइडेंस ले रहे हैं, हमें क्या गाइड कर रहे हैं आज 28 जून 2023 के लिए। और मूलांक एक के लिए हमें कहा जा रहा है you are on the right path. आपको कहा जा रहा है यदि आज आपके मन में किसी भी प्रकार की शंका उठ रही है कि मैं क्या करूं, मैं किस रास्ते जाऊं, क्या मैं सही कर रही हूं, ऑफिस में ऐसा हो रहा है, घर में ऐसा हो रहा है, क्या मुझे ये डिसीजन लेना चाहिए, तो आज आपको कहा जा रहा है कि आज आप बिल्कुल सही मार्ग पर हैं। जो भी पूजा पाठ ध्यान जो कुछ भी आप कर रहे हैं, और अगर आप नहीं भी कर रहे लेकिन आपके कर्म अच्छे हैं, आपके हृदय के भाव सच्चे हैं, तो यकीन मानिए कि परमात्मा आपके साथ हैं। और जब परमात्मा साथ हैं तो वो आपको बिल्कुल सही मार्ग पे लेके जा रहे हैं। आज ऐसा कोई व्यक्ति भी आपके जीवन में आ सकता है कि अगर आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हो, किसी एक निर्णय को नहीं ले पा रहे हो, तो ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आके आज आपकी सहायता कर सकता है। कुल मिला के आज का दिन अच्छा है, ऊर्जा बहुत अच्छी है, इसका सदुपयोग करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज हमारे आर्क एंजल्स क्या गाइड कर रहे हैं आज 28 जून 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमें कहा जा रहा है बी जेंटल विद योरसेल्फ। आपको कहा जा रहा है कि आप ना अपना ध्यान नहीं रख रहे हैं। डिवाइन आपको कह रहे हैं कि आप जो भी भाग दौड़ कर रहे हैं वो भाग दौड़ जो है वो शारीरिक श्रम भी हो सकता है या मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा सोच विचार हो सकता है। तो परमात्मा आपको कह रहे हैं ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, अपने आप पर रहम कीजिए। चाहे पर्सनल लाइफ हो चाहे प्रोफेशनल लाइफ हो, अपने आप को सही साबित करने के लिए, अपने आप को किसी चीज़ में अचीव कराने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आज के दिन अपना ख्याल रखें, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल रखें। हो सकता है कि लोग आपको फॉर ग्रांटेड लें क्योंकि आप इजीली अवेलेबल हो जाते हो। आपको बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। अपने आप पर आज आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। हो सके तो वेकेशन ले लीजिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा हमारे आर्क एंजल हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 28 जून 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है सेल्फ रिस्पेक्ट का कार्ड आया। देखिए दोस्तों, अभी हमने मूलांक दो के लिए भी स्पेशली हमने ये बात की थी, मूलांक तीन के लिए भी उसी प्रकार की गाइडेंस आई है कि आज के दिन आपको अपना आत्मसम्मान बनाए रखना है। हो सकता है कि कोई व्यक्ति आपके साथ आज दुर्व्यवहार करे, हो सकता है कि आपके कार्य में मीन मेख निकाले, आपके आलोचक आपकी आलोचना करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन आपको अपना सर्किल, कहते हैं ना, एक, एक सीमा, एक बॉर्डर बना के चलना है, आप मेंटेन करना है अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कोई उस बॉर्डर या सीमा को पार कर रहा हो तो उसको बड़े ही प्यार से जेंटली उसको नो कह दीजिए। ऐसा कोई भी कार्य मत कीजिए जो किसी भी प्रकार की मजबूरी में आपको करना पड़ रहा है। कोशिश कीजिए कि अपने आप को आज आपको आगे बढ़ाने के लिए किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज ना करना पड़े, अपने सेल्फ रिस्पेक्ट का ध्यान रखें। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, हमारे आर्कएंजल्स क्या बता रहे हैं आज 28 जून 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमें कहा जा रहा है let go of fear now. आपको कहा जा रहा है कि जो भी कोई आप कार्य कर रहे हैं उसमें आप सफल हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे, आप जो कर रहे हैं उसके लिए समाज क्या कहेगा, आपके बॉस क्या कहेंगे, आपके परिवार वाले क्या कहेंगे, कैसे होगा, क्या होगा, तो ये सब जो एक फियर आपके भीतर है इन सबको आप भीतर से निकाल दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये फियर आपकी ग्रोथ को कहीं ना कहीं ब्लॉक कर रहा है, आपके चक्रास को ब्लॉक कर रहा है। तो सोचने समझने की जो वास्तविक शक्ति है वो क्षीण हो जा रही है। आपको क्या करना है, आपको हर प्रकार से भय से अपने आप को मुक्त रखना है। जो होगा देखा जाएगा, अपनी मेहनत हम करें, बाकी चीजें परमात्मा के हाथ में। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें हमारे आर्कएंजल्स, हमारे परमात्मा हमें क्या गाइड कर रहे हैं 28 जून 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए कहा जा रहा है स्पेंड मोर टाइम आउटडोर्स। आपको कहा जा रहा है, इसके देखिए दो अर्थ निकलते हैं। सबसे पहला तो क्लियर आपको कहा जा रहा है बहुत ज़्यादा आप इंडोर, मतलब कि ऐसा कोई कार्य करते हैं जहां पर आप घर ही घर में रहते हैं या ऑफिस ही ऑफिस में रहते हैं, केबिन में रहते हैं, एसी में रहते हैं, कहीं ना कहीं उसकी वजह से आपकी हेल्थ को इम्पैक्ट पड़ रहा है। तो आपको कहा जा रहा है कि आप पार्क में, नेचर में कनेक्ट होइए, कहीं ना कहीं आपकी जो लाइफ फोर्स एनर्जी है, आपकी जो काम करने की क्षमता है, आपकी जो काम करने की शक्ति है, उसमें कुछ कमी आ रही है। तो आपको क्या करना है, नेचर के साथ कनेक्ट होना है। डिवाइन के साथ आप जितना ज़्यादा नेचर के साथ आप कनेक्ट होंगे उतनी ही ज़्यादा आपकी लाइफ फोर्स एनर्जी बढ़ेगी और आप अच्छे से अच्छा कार्य कर पाएंगे। तो कोशिश कीजिए कि एक वेकेशन ले लें। साथ ही साथ इस कार्ड का एक अर्थ ये भी निकलता है कि अपने आप को हर प्रकार की बाउंड्रीज, मेंटल बाउंड्रीज कहते हैं ना, बहुत सारी चीज़ें तो खाली हमारा अपना दिमाग का वहम भी होता है, हमारी अपनी साइकोलॉजी होती है कि जो व्यक्ति जिस चीज़ को मान लेता है फिर उसके साथ उसी प्रकार की घटनाएं घटित होती है। तो आपको कहा जा रहा है आज के दिन अपनी साइकोलॉजी, अपना दृष्टिकोण उसको सकारात्मक रखें, सही दिशा में रखें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक 6 के लिए हमारे आर्कएंजल्स, हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 जून 2023 के लिए। और मूलांक 6 के लिए हमें कहा जा रहा है the situation is already resolved. आपको कहा जा रहा है कि आपके जीवन में आज का दिन बहुत अच्छा है, व्यर्थ की चिंता ना करें क्योंकि बहुत सारे कार्य जो हैं वो आपके ऑलरेडी हो चुके हैं, आपके लिए सहायता आ चुकी है, ब्रह्मांड में आपकी प्रार्थना सुन ली गई है, तो आपको व्यर्थ की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपने जिस भी कार्य के लिए आप प्रार्थना कर रहे थे, फिर चाहे वो आप अपने परिवार के लिए, किसी संबंध के लिए, या फिर आप अपने कार्य के लिए, ऑफिस के लिए, बिजनेस के लिए, अगर आप किसी भी तरह की, की अगर आपने प्रार्थना की है वो बिल्कुल सुनी गई है, सहायता आप तक पहुंच रही है। यकीन कीजिए, व्यर्थ की चिंता ना कीजिए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 7 के लिए हमारे आर्कएंजल्स और हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 28 जून 2023 के लिए। और मूलांक 7 के लिए हमें कहा जा रहा है सेल्फ रिस्पेक्ट का कार्ड है, कहीं ना कहीं कार्ड जो वापस रिपीट हुआ है। और मूलांक 7 के जातकों को कहा जा रहा है कि आज के दिन अपना आत्मसम्मान बनाए रखें, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का ध्यान रखें, किसी भी प्रकार की ओवर कॉन्फिडेंस से आज आपको बचना है, अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, अपने से जो छोटे हैं या अपने से जो बड़े हैं विशेष तौर पर उनसे बातचीत करते वक्त आपको बहुत आज ध्यान रखने की आवश्यकता है। जितना हो सके आज के दिन थोड़ा सा कुछ लोगों को अवॉइड करें जो आपको पिंच करते हो या जो आपको हाइपर करते हो, जिनको देखकर आपको क्रोध आता हो, आपको अच्छा नहीं लगता हो, तो ऐसे लोगों से आज थोड़ा सा दूरी बना लेना ठीक है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 8 के लिए हमारे आर्कएंजल्स और हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 जून 2023 के लिए। और मूलांक 8 के लिए हमें कहा जा रहा है new beginnings and a fresh start. आपको कहा जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से आप जो भी कोई कार्य कर रहे थे, जो भी कार्य आपने पूर्ण किए हैं, आज के दिन से आप कुछ नई शुरुआत कर सकते हैं। आज एक नई शुरुआत का दिन है, आप कोई नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। आज के दिन जो है कुछ नए साथियों के साथ मिलकर आप कनेक्शन में कुछ नई चीज़ कर सकते हैं, पार्टनरशिप में कुछ नया काम कर सकते हैं। कुल मिला के अगर आपका कोई ब्रेकअप हुआ हो रिसेंट तो आप एक नई शुरुआत कर सकते हैं। आज का दिन की एनर्जी जो आपकी है वो बहुत अच्छी है, एनर्जीज एकदम फ्रेश एनर्जीज आ रही हैं, तो इसका आपको सदुपयोग करना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें आर्कएंजल और हमारे परमात्मा हमें क्या गाइड कर रहे हैं 28 जून 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमसे कहा जा रहा है take your time making this decision. आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन कोई भी नया कार्य शुरू ना करें। अगर आपके समक्ष कोई नया प्रोजेक्ट है या आपके समक्ष कोई नया रिलेशनशिप के लिए आपको ऑफर आया है या कोई भी नई चीज़ आपके समक्ष आई है, जल्दबाजी में कोई भी निर्णय लेना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा, नुकसान का कारण बन सकता है। तो आज के दिन जितना हो सके उतना आपको किसी भी प्रकार की जल्दबाजी से बचना है। हड़बड़ी ना करें। महत्वपूर्ण डिसीजन लेने से पहले आपको 10 बार सोचना है। आज तो बिल्कुल ऐसा कार्य ना करें, सही समय का इंतजार करें। विशेष तौर पर जहां पर कि आपकी प्रेस्टीज लगी हो, आपकी इज्जत दाव पे लगी हो, आपका धन दाव पे लगा हो, आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।